मस्कार आदाप सस्ट्यकाल राम राम खमागणी दोस्तों मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल दा सक्सेस में तो दोस्तों आज है 16 जन्वरी और आज का है संडे और आज मैं आपके सामने एक बड़ा ही अच्छा कोशन लेके आई हूँ जो आप नॉर्मली उनको फसा लेता है मतलब उनकी बहुत सारी प्रोपर्टिव अगरा हतिया लेता है या फिर उनसे आंत्रेक मामलों में उनके छिट जाड करने लगता है इस तरह की नितिया लेकिन एक्जेक्टली अगर हम से लिखने को पूछ लिया जाए कि डेप्ट्रेप पोलिसी क्या है कि चाइना पर ही इलजाम लगाया जाता है कि चाइना डेप्ड ट्रेप पोलिसी अपनाता है ना तो उसको ही मैंने अब दो तीन दिन से ये ख़बर चल रही थी मतलब न्यूज में आ रही थी तो उससे ही मैंने पॉइंट लेने की कोशिस किये हिंदू के ही आर्टिकल थे उन में से दो तीन पॉइंट उठाने की कोशिस करिये तो आई थिंग कि आप लोगों को क्लियर हो जाएगा और मतलब ये कोशन डिरेक्टली नहीं भी आएगा तो हमारी विदेश निती आ जाती है या फिर चाइना के साथ से चाइना इंडिया रिलेशन आ जाते हैं कोई न आई भी पूचें तो क्लियर होना चाहिए क्योंकि अगर हम सिविल सर्विसिस की तैयारी कर रहे हमारे आस-पास की लोग अगर हमसे पूचते हैं क्या है चाइना को लोग ऐसा क्यों बताते हैं तो भी हम थोड़ा सा कि छोटे बच्चों को इक्लियर कर सेगें हैं उसके लि करते हैं हम कि किसी भी देश को गुलाम बनाने के दो तरीके है पहला युद्ध में तलवार के दम पर और दूसरा तरीका है कर्ज का और चीन ने दूसरा तरीका अपनाते हुए दुनिया का सबसे बड़ा कर्ज दाता होने का मुकाम पा लिया है एक रिपोर्ट की अगर हम तुकर आया है कि चीन में प्रखाल उल्हें दिया है। दोस्तों आप भी अगर कोई ऐसा निबंद आता है। फिर कुछ ऐसा आता है उपनिवेश वाद से रिलेटिड तो ये वक्तविया यूज कर सकते हैं कि जॉन एडम्स के अनुसार किसी भी देश को गुलाम बनाने के दो तरीके हैं पहला तो हम उसे युद्ध में जीत लें तलवार के दम पर और दूसरा कि हम उसको इतना करजा दे दे कि वो करजा चुका नहीं पाए और लास्ट में हमारा वो गुलाम बन जाए और चीन भी नव उपनिवेश वाद जिसे बोले हम कि उपनिवेश करण का एक नया तरीका और जिसे हम बोल सकते हैं कि बहुत बड़ी मात्रा में करजा दे रहा है चीन और आज हम देखे तो विश्वे का सबसे बड़ा करज दाता बन गया है चाइना ठीक है चीन द्वारा विबिन देशों को दिया गया करजा उसकी कुल जीडीपी का 5% है कितना है करजा चीन कितन चाइने में यूज कर रहा है तो एक तरह से उसकी एकोनोमिका हिस्सा है कि मतलब बहुत सारे देशों को करजा देना और फिर वहां से अनाप सनाप ब्याज वसूल करना और अगर वह ब्याज और करजा रिटर्ण नहीं कर पा रहे हैं तो उनकी प्रोपर्टिस को हत्याना य अब हम यह बताने को कोशिस करेंगे कि क्यों चाइना को रिंड जाल निती चाइना की रिंड निती को रिंड जाल निती मतलब डैप ट्रैप पोलिसी क्यों कहते हैं क्योंकि चाइना अजीब शर्दों पे रिंड देता है और रिंड देकर फिर उन्हें किस प्रकार से फसात तो चाइना कर्ज देने वाले कर्ज देने सम्मंदी पैरिस क्लब का सदस्चन नहीं बनता है दोस्तो विश्व में जितने भी developed country है उन्होंने एक club बना रखा है जिसका नाम है पैरिस club है पैरिस club में mostly mostly developed country है और वो क्या करते हैं कि develop है को सहायता करते हैं नो इस पैरिस club के अनुसार क्या होता है कि उप्रीन की शरतों को कर्ज दिया है उसके सामने भी और वह भी सरकार के इस पैरिस club के सदशों कर सामने भी मतलब इससे यह पता चलाने की कोशिश की जाती है कि कहीं हम ऐसी वो शर्टे तो नहीं रख रहे हैं कि तुम हमारा रिंड नहीं चुकाओगे इतनी साल में तो तुम हमारी गुलाम बन जाओगे या फिर कोई भी ऐसी शर्ट जिससे वो देश मतलब कमजोर हो जाए है ऐसी शर्टों पर रिंड तो हम नहीं दे रहे हैं इसलिए एक पैरिस क्लब बनाया गया था और मोस्ली सभी जो बड़े राष्ट्र है जो इस प्रकार के रिंड देते हैं इसके सदश्य है लेकिन चाइना आज तक भी पैरिस क्लब का सदश्य नहीं बना इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि चाइना जब भी किसी देश के साथ रिंड देता है या रिंड के लिए समझोता करता है तो कभी भी अपनी शर्तें जो है उस देश के गवर्मेंट के अलावा किसी के साथ भी शेयर नहीं करता मतलब पैरिस क्लब का सदश्य नहीं है तो वह अपनी रिंड शर्तों को गोपनिय रकता है पर नहीं बताता है कि किन शर्तों पे रिंड दिया गया है इवन देखो दोस्तों अगर हमारी government कोई रिंड लेती है तो हमारी government के जिमेदारी होती है कि वो अपनी जनता को हमको अउगत करवाए कि हम इस देश से इतना पैसा ले रहे हैं और इन शर्तों पे ले रहे हैं क्योंकि government के जो पास जो पैसा होता है वो हमारा पैसा होता है गोर्मेंट अपनी जेब से थोड़ी लाती है पैसा और जब हमारा पैसा और उसका जो करज का भार है वो किस पर आएगा हम पर ही आएगा ना तो अगर हम पर करज का भार आना है तो हमें बताया जाना चाहिए कि हम इस से इतना लोन ले रहे हैं और इस शर्ट पे ले रहे हैं कि कल को हम नहीं चुका पाए तो हमारे साथ ये ये हो सकता है ये एक किसी भी देश का सभी देशों का ये एक करतव होता है कि वह अपने देश के लोगों को बताए लेकिन चाइना जिन भी देशों के साथ में ऐसे समझोते करता है कभी भी वहाँ की जनता के सामने कोई रिंड की जो शर्ते हैं सामने नहीं आने देता गोपनिया रखता है ना ही अपने देश की मतलब लोगों के सामने आती है और ना ही पैरिस क्लब मतलब दुनिया के लोगो कर ली है इसी अपने लोन के बदले में है तो इंडाइरेक्टली इस बात से अगर आप एक लाइन लिखोगे पैरिस क्लब का सदर्शन नहीं बनता है उससे एक्जामिनर समझ जाएगा कि आप क्या कहना जा रहे हो ठीक है दूसरा पोइंट है चाइना किसी भी देश को अगर हम रिंड लेते हैं तो जीका से लगबग 25-35 सालों के अवधी मिनिममम इतने पर हम लोन लेते ही लेते हैं यह हमारे देश के पूलिस से बता रही हूँ और कोई भी देश अगर आप भी रिंड लेते हो ना तो मतलब हम भी मतलब बैंक से फाइनेंस वगरा करवाते हैं, वो भी किसी बड़ी चीज के लिए, लाइक अपन होम लोन करवाते हैं, ठीक है, तो होम लोन क्या हम दस साल के लिए ही करवाते हैं, नहीं जी, वो बड़ा चलता है होम लोन, हमारी सेलरी के इसाथ से करवाते हैं, कि हमारी इतनी सेलरी है और इतनी इतनी हम कटवा देंगे तो लगबग इतने सालों में घर अपना हो जाएगा इस तरह से सोच के जितना बड़ा लन लोन होगा समयावदी भी तो उतनी ज़्यादा चाहिएगी न हमको या फिर मान लो कि हम बिजनिस के लिए लोन ले रहे हैं तो दस साल के लिए अगर हम बिजनिस के लिए लोन ले लेंगे तो क्या दस साल में हमारा बिजनिस ग्रो कर जाएगा और यहां तो चलो चोटा मोटा बिजनिस ग्रो कर भी जाए बड़ी बड़ी एक्टरेस तो ग्रोई नहीं क पता है दस साल में कोई भी देश रीकवर होके लोन नहीं चुका पाएगा और खास कर उन शर्टों पर चाहता है उन पर तो बिल्कुल भी नहीं चुका पाएगा और इस से लोन लेते कों से देश है जो या तो मतलब जिनके सरकार इंडारेक्टले गुलाम होती है पहले से ही या फिर जो बहुत बड़े पहले से ही दुश्चक्र में फसे होते हैं, कि उनके पास पैसे बिल्कुल ही नहीं होते हैं, और कोई साहेता का उप्शन भी नहीं होता है, वैसे लोग ही लोन लेते हैं, तो दस साल से जादा आवदी के लिए लोन नहीं देने का मतलब क्या है, कि दस साल तो देखते देखते पलक जपकते निकलते आते हैं, और जैसे ही लोन नहीं रिटर्न हो पाता, फिर चाइना अपनी उकाद पर आ जाता है, कि आजा भाई, अब देदे तुम मुझे अपनी संपत्ति या फिर जो भी है, जो भी उसको लेना होता है, नजर उसकी जिस चीज़ पर होती है, वो उसको अधिकरहित कर ही लेता है, तो एक ये भी बड़ी चीज़ है कि mostly हम जैसे लोन लेते हैं, या फिर और कोई भी देश लोन देते हैं, अमेरिका दे दो, चाहिए जापान दे दो, वो लंबी अवधी के लिए लोन देते हैं, दस साल में किसी भी देश का इंप्रूव्मेंट इतना नहीं हो सकता है, कि वो इंप्रूव भी कर ले, और फिर वो पैसे कमा भी ले, और फिर वो लोन चुका भी दे हैं तो वो नहीं हो पाता है, चीन की रिंट देने की जो प्याज की दर है, वो चार परसेंट से कम कभी नहीं रही है, अब आपको मैं एक एक्जामपल के दिवारा बताती हूँ, एक के लगबग या फिर एक पॉंट एक या फिर एक पॉंट पांच के आसपास उसकी ब्यासदर होती है, तो मतलब ना के बराबर ब्याज दर होती है यार ना के बराबर की ब्याज नहीं लेंगे या फिर एक मतलब प्रतिकात्पक रूप में ब्याज दर होती है क्योंकि अगर आप हमारी सच में हेल्प करना चाहते हो तो आपको पता है कि पैसे खटे करने में टाइम लगेगा और हम इतना ब्याज ही ले रहे हैं तो फिर क्या मतलब है कि हम दुनिया के भलाई कर रहे हैं ऐसा ही कहे दो ना हम लूटने के लिए आए हैं अगर हम जैसे पहले के जमाने में नहीं होता था साउकारों से रिंड लेने जाते थे हैं हमारे किसान और वो इतनी ज्यादा ब्याज भ बैंकों में हम पैसे कब जमा कराते हैं जब हमारे पास में एक्स्ट्रा पैसे होते हैं तभी तो हम बैंकों में जाते हैं और बैंकों में जो हमारी प्यासदर होती है वो 5.5 के आसपास हम इसलिए जाते हैं कि 5.5 हमें प्रोफिट दिख रहा है हम लाव के लिए जाते हैं कि यहां पर इतने पैसे जमा करा देंगे तो इतनी दर से हमें लोन मिलेगा जिससे हमें फायदा होगा हमारे पैसे बढ़ेंगे और यहां तो भाई साब यह दुनिया के सामने यह बोलने के कोशिस कर रहा है कि मैं लोन दे रहा हूं और देखो मैं इतने कम पे लोन दे रहा हूं यह ऐसे देश में जाकि एक ऐसे देश में जाके अकाउंट खुल वायंगे जैसे कि कुई और देश पकड़ ed entonces पकड़ यması जो ना ही जिस देश को इंडिया है उसमें तीस्रे से देश सब्सडाइब चुक्र उसमें चुप्र पैसे इसमें पयो Pretty तो यह पैसे हम तुरंत जप्त कर लेंगे है ना इस तरह का और offshore account से उससे और भी कई तरह के फायदे होते हैं और उस पे भी ब्याज लेता रहता है वो तो इस तरह की कई सारी चीजे चाइना गौल मेल करता रहता है जिससे के सामने वाला देश कभी उसकी शर्तों से मतलब श इस भी देश को लोन दिया है वो आखिर डू भी गया है तो आप चार चीजे लिख दोगे पैरिस कलब का हिस्सा नहीं है दस साल से जादा लोन नहीं देता चार परसेंट से कम इसकी ब्यासदर नहीं रहती और offshore account वाला जो मुद्दा है वो भी बहुत बार चर्चा में रहत हाइडरो पावर प्रोजेक्ट पर चलने वाला देश है है हाइडरो पावर से उनके बिजली बनती है न चायना ने इसने लाऊस ने रिन लिया था चायना से और उस रिन के बतले में उसने क्या उसकी गिरवी रखी रखी है नेशनल पावर ग्रिड कंपनी 25 वरसों पर लाओस का काम ही power grid से hydro power grid से चलता था और यह सबसे बड़ी चीज है वो चाइना ने हत्या लिये तो आप समझ सकते हो कि क्या हालत होगी लाओस की अब और मतलब यह तो एक example है इस तरह के बता नहीं कितने example मैं आपको दे सकते हूं आप रोज अख़बारों में पढ़ते हो कि चाइना ने यहां कि यह ले ली यहां कि यह ले ली जो हम देने की कोशिस भी करेंगे इससे पहले आप यह पढ़िए हाल ही में यह latest data है हाल ही में चाइना ने पाकिस्तान में पाकिस्तान को पूरी तरह से गुलाम बनाने पर ठिका हुआ है चाइना कितने का 64.97 अरब डोलर का निवेश किया है तो आप समझ सकते हो कितनी बड़ी राशी होगी है इंडोनेशिया में दूसरे नमबर पे इंडोनेशिया है जहां पे इसने निवेश किया है 55.07 अरब डोलर और तीसरे नमबर पे यह इतनाम है 28.91 अरब डोलर यह छोटे छोटे देश हैं दोस्तों बहुत छोटे छोटे से और इनमें इतना निवेश कर दिया तो यूँ समझो कि लगभग इनको खरीद लिया चाइना ने ठीक है इसके बाद में लाउस में 29.81 अरब डोलर स्री लंका में 14.82 अरब डोलर आप यह समझे कि अगले 10 सालों के बाद में यह पूरे देश लगभग चाइना के गुलाम हो जाएंगे और आप यह भी देखिए यह इंडिया है इधर पाकिस्तान है इधर इंडोनेशिया है इधर वियतनाम है इधर लाउस है इधर स्री लंका है तो यह सारे देश जब इसके गुलाम हो जाएंगे indirectly तो इंडिया घिरेगा की नहीं घिरेगा आप समझ लो कि एक तरह से जो इंडिया को यह घेडने का भी काम कर रहा है क्योंकि हमारे पड़ोसी देशों को indirectly यह काबो में ले रहा है तो यह थोड़ से data है ना जो आप थोड़ासा याद रख लोगे तो आप बहुत जगे इनको यूज कर सकते हो है ना तो मतलब सबसे आदा निवेश पाकिस्तान में 64.97 अरब डोलर उसके बाद में इंडोनेशा में 55 अरब डोलर लगवग और वियतना में 28 अरब डोलर और उसके बाद में लाओ स्री लंका वगरा में भी इतना निवेश किया है इन सबी देशों को दिये गए लॉन से पता चलता है कि चाइना एक तरफा समझोता करता है चीनी बैंक लोन की सरते तै करते हैं और ये कभी भी शर्तों को सारुजनिक नहीं करते हैं, लेंदार की घरेलू और विदेशी नितियों पर चीन नजर रखने लगता है, और धिरे-धिरे उन्हें अपने अनुसार तै करने लगता है, यही तो उसकी पोलिस ही है, कि लोन देंगे, ऐसे शर्तों पर देंगे, जो किसी को लगते हैं, और धिरे-धिरे उन्हें अपने अकोर्डिंग चलाने लगते हैं, पाकिस्तान को आप देखते ही हो, मोस्ली चाइना जो बोलता है, वैसा ही करता है, अगर कोई भी देश चीन का करज नहीं लोटा पाता है, तो उसकी महतपूर्ण संपतियों को चीन अपने अंदरगाय को 99 साल के लीज भी ले लिया गया है, और पाकिस्तान के गौादर पोर्ट को भी दोस्तों चार दशक तक मतलब लगबग 40 सालों तक अपने नियंटर्ण में ले चुका है, तो ये एक्जामपल आपको देने पड़ेंगे, जिससे एक्जामिनर को पता चले कि हा उसकी नेशनल ग्रिड कमपनी, ताजिकिस्तान की भूमी, हमबन टोटा बंदरगाय श्री लंका का, गौादर पोर्ट पाकिस्तान का, इन सभी को चीन ने लगवग अपने हवाले कर लिया है, इस परकार की मनमाने शर्तों पर ब्यास देकर किसी वी देश को रणनतिक या तो इस समझते है local knowledge आता है था ग्रभ를 ट्रेक्पाइन को सकते हुए長 Meanwhile, तो यह सारे चीजें बता दोगए तो मुझे नहीं लगता कि चीन की इस पीरम पाट बिखे हैं المić रहा साइधे, फिर अगर आप किसी को समझाना चाहो तो कोई confusion होगा या फिर आपको लिखने के लिए matter चाहिए तो ये matter कम होगा है इससे ज़्यादा बड़ा caution हमसे पूछानी जा सकता है इसमें ये तो मैंने maximum limit में बताया है इससे ज़्यादा कोई पूछानी जाएगा मुझे लगता है इसमें क बहुत सारी ऐसे चीज़े यूज़ कर सकते हैं या फिर इंडिया की economy पे आए तो भी हम चाइना का एक्जामपल देखे कि चाइना अपने आर्थिक निति का इस तरह से विस्तार कर रहा है तो इंडिया को भी उसका मकाबला करने के लिए तैयार है ना चाहिए ऐसे कुछ कर कि हम ये एक्जामपल यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों आज का ये था में संस्वर आइटिंग का कोशन आई होप आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले और अगर चाहते हैं दो